जिस बेक्ती ने अपनी आदतें बदल ले वो कल बदल जाएगा और जिसने नहीं बदल ले उसके साथ कल भी होगा जो आज तक होता आया बीच रास्ते से लोटने का कोई फाइदा नहीं कि लोटने पर आपको उतनी ही दूरी तैय करने पड़ी जितनी दूरी तैय करने पर आप अपने लच तक बहुँ सकते हैं अच्छे कायर करने के लिए हर वक्त अच्छा होता है कायर को कल पर टालना या किसी सही समय का इंतजार करना केवल एक धोगा है जो हम स्वेम को देते हैं भीड हमेशा उस रास्ते पर चलती है जो रास्ता असान लगता है लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि भीड हमेशा सही रास्ते पर ही चलती है अपने रास्ते खुच चुनिये क्योंकि आपको आपसे बेहतर कोई नहीं जानता जिंदगी की परिच्छा में ज़्यादतर लोग इसलिए ऐसा फ़ल हो जाते हैं क्योंकि और दूसरों की नकल करते हैं पर वे ये नहीं जानते हैं कि सभी के परस पत्र अलग होते हैं दूसरों पर चोटा एक तरह से दूसरे दिन का काम टानने के समानी है ऐसे पेक्ती का अवसर भी निकल जाता है और उसका काम भी ठिक तरह से नहीं हो पाता है समय और समझ दोनों एक साथ खुस खिसमत वाले लोगों को ही बिलते क्योंकि अकसर समय पर समझ नहीं आती और समझ आने पर समय निकल जाती जीवन में एक बार जो फैसला कर लिया तो फिर पीछे मुड़कर मत देखो क्योंकि पलट पलट कर देखने वाले देखने वाले उतिहास नहीं बनाते रोज तारीक बदलते हैं रोज दीन बदलते हैं रोज अपनी उमर भी बदलते हैं इसलिए समय के साथ आप भी बदलो आप भी बदलो कुछ अलग करना है तो भीड से हटकर चलिए भीड सहस्तों देती हैं पर पाचान छीन लेती हैं इस परकार की रेगुलर और पहतर वीडियो के लिए अभी तुरंथ हमारे चैनल को सस्क्राइब कीजिए और देल आइकन को भी दबाद देजिए जिसे टाइम तो टाइम आपको नोटिफिक साथ मुलता रहें अब वीडियो पसंदा है तो लाइक और सेब भी कीजिए जिस झाल